Railway RPF भर्ती में बहुत ही बड़ा बदलाव हुआ है। अगर ये आप वीडियो नहीं देखते हैं, जो भी बड़ा बदलाव है अगर उसमें आप चेंजेस नहीं करते हैं, ठीक है, जितने भी बच्चे Railway RPF कांस्टेबल एवं एसआई का फॉर्म भरे हैं तो यहाँ पर उनको जानना ज़रूरी है कि ये बड़ा बदलाव क्या हुआ है, क्योंकि इनको ये डॉक्यूमेंट वेरिफिकेशन के समय या एग्ज़ाम जब देने जाएंगे तो उस समय में इनको दिक्कत का सामना करना पड़ सकता है। उनकी पूरी मेहनत बेकार हो सकती है अगर उन्होंने Railway RPF का फॉर्म भरा है और उन्हें ये बात नहीं पता है, ठीक है। तो ये वीडियो में आगे बढ़ने से पहले मैं आपको पहले बता दूं कैरियर काउंसलिंग के बारे में। अगर कोई भी बच्चा कैरियर काउंसलिंग लेना चाहता है, कैरियर काउंसलिंग होता क्या है, ठीक है। अब आपको एक गाइडेंस दिया जाता है कि आप टेंथ के बाद क्या करें, साइंस ले या आप कॉमर्स ले, ठीक है। अगर कोई बच्ची ट्वेल्थ के बाद कोई बच्चा देखते हैं यहाँ पर B A B S C B com करने लगता है, तो कोई बच्चा ट्वेल्थ के बाद ही देखेंगे कोई अदर कोर्स में चल जाता है। लड़की होती है तो A N M G N M nursing के कोर्स में चल जाती है, या कोई लड़की दो साल का teacher training course D El Ed करने चल जाती है, वो तुरंत जॉब ले लेती है। तो अगर आपको सही नॉलेज होगा कि क्या करना है क्या नहीं करना है, तभी आप एक सक्सेसफुल इंसान बन सकते हैं। ऐसा नहीं कि हर कोई सरकारी जॉब करके ही सक्सेसफुल बनता है, आप कोई भी काम करके सक्सेसफुल बन सकते हैं। कोई छोटा-छोटा कोर्स जो आता है, जिससे आप जैसे डिज़ाइनिंग का कोर्स, ग्राफिक डिज़ाइनिंग का कोर्स, ठीक है, बहुत अलग-अलग तरह के कोर्स होते हैं। नर्सिंग का कोर्स हो गया, ठीक है, आपका जो एक्सरे, कभी भी आप एक्सरे करवाने जाते हैं तो एक्सरे टेक्नीशियन होता है, ठीक है। तो बहुत तरह के ऐसे छोटे-छोटे कोर्स होते हैं जिससे कि आप मतलब अच्छा खासा अर्निंग कर सकते हो, उस फील्ड में स्पेशलिस्ट बन सकते हो। तो इस चीज़ के बारे में आपको पता नहीं कि आपके अंदर क्या काबिलियत है, आपको किस वे में जाना चाहिए। बहुत बच्चे को रहता है गवर्नमेंट जॉब ही लेना है टेंथ के बाद से, ट्वेल्थ के बाद से, तो किस गवर्नमेंट जॉब की तरफ जाना चाहिए, आपका कौन सा सब्जेक्ट वीक है, ठीक है, कैसे तैयारी करनी चाहिए, ये सब पता नहीं होता। अब हम बात करते हैं यहाँ पर रेलवे के बारे में, जो बात कर रहे थे आरपीएफ भर्ती के बारे में। तो आरपीएफ भर्ती में ये बदला हुआ है कि पहले जब 2018 में Railway RPF की भर्ती निकली थी, तो जब बच्चे जो थे आरपीएफ में, तो उन्होंने यहाँ पर कास्ट सर्टिफिकेट नहीं बनवाया था, ठीक है, ओबीसी एससी एसटी का जो कास्ट सर्टिफिकेट था वो उन्होंने नहीं बनाया था। तो वहाँ पर क्या हुआ था ना कि उन्हें छोड़ दिया गया था, ठीक है, उन्हें बोला गया था कि ठीक है एक दो मंथ का समय मिलता है, आप लोग बनवा लीजिए। लेकिन इस बार नोटिफिकेशन में ये लिखा हुआ है कि लास्ट डेट, आरपीएफ का फॉर्म अप्लाई करने का जो लास्ट डेट था, उससे पहले अगर आपके पास ये प्रमाण नहीं है कि आप एससी से बिलोंग करते हैं, एसटी से बिलोंग करते हैं, कि ओबीसी से बिलोंग करते हैं, कि ईडब्ल्यूएस से बिलोंग करते हैं, फॉर्म भरने का लास्ट डेट से पहले ये प्रमाण आपके पास नहीं था अगर, ठीक है, अगर आपने बाद में बनवाया है तो आपको दिक्कत हो सकता है। मेरा बोलने का मतलब क्या होता है, ध्यान से समझिए। मतलब कि देखिए, जब से ऑनलाइन सर्टिफिकेट बनना शुरू हुआ है ना, जाति आय निवास, ठीक है, तो जाति हो जाता है कास्ट सर्टिफिकेट। तो कास्ट सर्टिफिकेट आपके पास ऑनलाइन वाला अगर 2019 वाला भी है, ठीक है, 2019 या 20 वाला भी है, ठीक है, तो चलेगा, कोई दिक्कत नहीं है, बस होना चाहिए। सरकार यही जानना चाहती है कि अच्छा ये बच्चा 2019 में भी ओबीसी था, एससी था, एसटी था, ठीक है, तो अभी तुम नया फ्रेश बनवा लो, ऐसा आपको बोल सकती है कि जैसे ओबीसी नॉन क्रीमी लेयर में करेंट इनकम जाना चाहता है कि इतना से कम होता है तब नॉन क्रीमी लेयर में आता है, ठीक है।
तो ये चीज़ जानने के लिए सरकार बनवा सकती है, कोई दिक्कत नहीं है, लेकिन पहले से कुछ ना कुछ प्रमाण तो होना चाहिए ना कि आप इस कास्ट से बिलोंग करते हैं। तो इस बात का खास ख्याल रखना है, ठीक है। अब मान लीजिए आपने नहीं बनवाया, ठीक है, आपने नहीं बनवाया है तो उसका क्या उपाय है, क्या सोल्यूशन है, वो मैं आपको नेक्स्ट वीडियो में लेके आऊँगा। मिलते हैं अगले वीडियो में, तब तक के लिए नमस्कार।